नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग 13 मार्च 2019 के करिंट अफेर्स में आपका स्वागात है फ्रेंट्स देखिए फ्रेंट्स आप बात ये है कि कर्ंट अफेर्स में इस समय पे जदा कुछ आ नहीं रहा है आ क्यों नहीं रहा है क्योंकि आपको पता है कि election commission of India ने schedule declare कर दिया है और उस schedule के declare करने के चकर में हुआ यह है कि model code of conduct आ गया है इस समय पे existence में और model code of conduct के समय पे government जो की ruling party है और साथ-साथ बाकी जो political parties है उनके उपर कुछ restrictions आ जाते हैं तो वो restrictions क्या है वो मैं आपको बताओंगा सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आज कि में मैं discuss क्या करने वाला हूँ तो मैंने कुछ important Indian Express के articles को आपको shortlist किया है जिससे आपको थोड़ा बहुत idea लग जाएगा कि current affairs में क्या चल रहा है और ये आपके जो articles है वो आपके knowledge को भी बढ़ाएंगे साथ-साथ exam perspective से भी important है ये तो देखे नौर्थ कोरिया के उपर आपको पता है sanctions लगे हूए देखे नौर्थ कोरिया एक बहुत ही जबरदस belligerent country है हाला कि अ denuclearization होगा आपका इस Korean Peninsula का और साथ-सा sanctions अटाए जाएंगे North Korea पर थो थोड़ी बहुत बाते चलनी शुरू हो रही है लेकिन North Korea के उपर जो sanctions लगे हुए हैं कहा जा रहा है कि उन sanctions को कई जगा पे कई countries में violate किया जा रहा है और कुछ countries informal तरीके से North Korea को support कर रही है तो इसके respect मे Moon Jae-ee के एक advisor है Moon Jae-ee साथ-कुरिया के Prime Minister है तो उनके जो advisor है उन्होंने US के जो approach है all or nothing इसको criticize किया है all or nothing यानि इनके advisor का यह बोलना है कि अभी जो हनोई Vietnam में यह जो आपकी जो meeting थी Trump जी के बीच में और यह जो premier है आपके North Korea के बीच में यह एकदम से fail हो गई एकदम से दोनो Trump वहाँ से चलेगा और जो North Korea के premier थे वो कुछ दिन बाद गया वहाँ से ठीक है तो एकदम से बंद हो गई तो यह जो advisor है Moon Jae-ee के South Korea के इनका यह कहना है कि जो US यह approach अपना रहा है कि या तो सब कुछ होगा या कुछ नहीं होगा यह approach सही नहीं है और gradual तरीके से आगे बढ़ diplomatic personnel को Venezuela से निकाल लेगा अब वैसे भी Venezuela में US diplomats बहुत कम रहा गए है जो कि यह Venezuela crisis को लगबग अब एक साल हो गया friends बहुत सालों से crisis चल रही है और US और Venezuela के बीच के जो रिष्टे है ना वो बहुत जादा deteriorate हो चुके हैं तो crisis क्या है और अभी power blackout के चलते क्या-क्या ऐसा हो यह भी मैं आपको बताऊंगा फिर पाकिस्तान को organization for islamic cooperation body का deputy chairman इस बार elect किया गया है पाकिस्तान को appease करने के लिए किया गया है तो इसकी हम बात करेंगे और final जो article है वो dot amazon जैसे dot com होता है dot org होता है dot in होता है तो उसी तरीकी से dot amazon करके जो domain name है इस पर battle चलता है amazon.com.amazon domain name खुद लेना चारा है और जो Amazon Basin की countries है आसपास की जैसे कि आपका ब्रजील हो गई और उसके आसपास की countries है वो यह बोल रही है कि एक company को dot amazon domain name नहीं दिया जा सकता है तो ICAN के सामने यह गया है यह ICAN होता है international center for assigned name and numbers यह domain name registration करता है उनको manage करता है तो उसमें अभी जो amazon.com और इन countries की बीच में जो बहस चल रही है उसको थोड़ा सा postpone करती है तो इस article में क्या है इस चीज़को भी हम देखेंगे friends तो सबसे पहले बात करते है model code of conduct की उसको अदिस article प्यावाएंगे देखे model code of conduct कैसे ही लागू होता है जैसे ही election commission of India elections की घोशना करता है जैसे कि अभी election commission of India ने कुछ दिन पहले घोशना की है कि भाई 7 phases में election होंगे लोग सबागे जैसे ही ये announcement किया election commission of India ने model code of conduct force में आ जाता है friends कुछ guidelines होती है जिनको election commission of India ने issue किया है उन guidelines को फिर सारी political parties को follow करना पड़ेगा वो guidelines political parties के जो leaders हैं कि speeches से related हो polling day activities किस तरीके से होंगी उससे related हो polling booth का management किस तरीके से होगा इससे related हो election manifesto को किस guideline के हिसाप से बनाना है क्या political party का conduct होना चाहिए किस तरीके से वो अपनी rallyya करा सकते हैं ये सब कुछ लिखा गया है और देखिए इस model code of conduct को एक दिन में नहीं बना दीरे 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 करके ये evolve होता गया है जैसे जैसे हमारी democracy mature हुई है वैसे वैसे ये model code of conduct भी mature होता गया है और political parties की consensus से बना है ये आपका model code of conduct और political parties भी इस model code of conduct को उन्होंने ये कसम लिए कि हम letter और spirit में मानेंगे लेकिन देखिए बात ये है कि हर तरीके से कोई मानता है जैसे कि अभी कुछ दिर पहले ही आप देख रहे हैं friends की अभी नंदन के issue को लेके बहुत सारी political parties अपने चेस्ट थंपिंग में लगी हैं पीट थंवाने में लगी हुई हैं बीजेपी बहुत ज़़ए इस चीज में लगी है देखिए मैं एक बहुत neutral तरीके से अपने viewpoint को रखता हूँ ठीक है तो अगर अब इस तरीकी की कोई चीज होती है और कोई political party अभी नंदन के साथ photo किचा के अपना प्रचार कर रही है तो ये model code of conduct का violation होगा इसलिए election commission of India ने साफ साफ इस ट्रिक्स warning दी थी कि अभी कुछ दिन पहले बीजेपी में एक सर्गुलर के उनकी दी तमकी क्या दी उनको warning दी कि ये जो आप कर रहे हैं ना कि अभी नंदन के साथ photo खिचा के आप अपना political प्रचार कर रहे हैं ये गलत है आप armed forces को involve करके अपने political party का प्रचार नहीं कर सकते हैं और जैसे कि अभी नंदन हमारे wing commander air force के elite member हैं तो obvious ही बात है आप उनको involve करके उनका मुद्दा उठा के आप अपनी party के political gains को आगे बढ़ाना चाहें ये normal circumstances में भी नहीं हो सकता तो इस तरीके का कुछ model code of conduct में होगा तो उसको तो oppose किया ही जाएगा जैसा कि मैंने बताया friends model code of conduct और भी बहुत सारी चीज़ों में होता है जब elections पास आते जाते हैं तो बहुत सारी पार्टियां campaigning mood में जाती है बिल्कुल active mood में जाती है फिर उसमें कुछ communal party होंगी ठीक है न कम्यूनल party में यह हो सकता है कि कोई हिंदू अपने हिंदू followers को मुसलिम से खिलाफ बढ़का है कोई मुसलिम अपने मुसलिम followers को हिंदू के खिलाफ बढ़का है तो एक inter-religion clash कराने की बात हो और वो जो leader हो वो local community के votes लेना चाहरा हो और इसलिए वो भिड़ा दे ठीक है तो इस तरीके की चीजों को avoid करने के लिए एक guideline रखे है election commission of Indian और यह guideline बहुत effective है friends नहीं तो यह नेता तो ऐसी ऐसी speech दे कि लोगों को ऐसे लड़ा के मारते है ठीक अब देखें exactly देखा जाये तो और क्या क्या चीज़ें हो सकती इस model code of conduct में friends तो इस model code of conduct के time पर government कोई भी recruitment process नहीं चलाएगी नहीं central government चलाएगी नहीं state government चलाएगी ठीक है यह नि कोई recruitment इस time पर नहीं हो सकता फिर भाई जो भी candidates contest कर रहे हैं वो आपस में एक दूसरे के ख अपना प्रदर्शन कर रहा है यह नहीं हो सकता है आप अपना प्रदर्शन करिए आप अपनी rally निकालिए पर तरीके से निकालिए फॉर एगर आप अपनी पॉलिटिकल पार्टी की rally निकाल रहा हो तो आप road traffic को block नहीं कर सकते हो यह मौडल code of conduct का violation है अब नॉर्बल सरकंस उसके बाद में बहुत तरीके की चीज़े होती है जैसे for example normal circumstances में कोई किसी को अगर शराब देता है पीने के लिए ठीक है तो वो गलत नहीं माना जाएगा for example मैं अगर BJP का member हूँ और मैं सामने एक person को शराब देता हूँ तो normal circumstances में उसको गलत नहीं माना जाएगा क्योंकि शराब पीना इंडिया में crime नहीं है और model code of conduct लगा है और मैं उसको शराब दे रहा हूँ इस intention से कि वो vote मेरे favor में दे BJP की favor में दे या Congress की favor में दे बस पर example लेके बता रहा हूँ party का तो उस case में फिर उसको model code of conduct का violation माना ज होते हैं जहां पर यह political parties आके अपनी rallies करती हैं तो इस तरीके की जो सुविधाएं होंगी न वो सारे candidates की बीच में बराबर बराबर बाटी जाएंगे ऐसा नहीं कि कोई candidate जादा इस्तमाल कर रहा है कोई candidate कम इस्तमाल कर रहा है यह नहीं हो पाएगा ठीक है उसके बहुत सार का time दिया जाता है इन legislators को काम करने के लिए 5 साल में काम करो न model code of conduct में इस अब काम करने की जूरूत क्या है क्योंकि model code of conduct में अगर आप ये welfare scheme जैसे काम करेंगे तो आप vote जीतना चाते हैं लोगों को आपको पूरे 5 साल दिये लोगों ने काम करने के लाब उस समय पे काम करी ठीक है ठीक है model code of conduct के time पर आप ऐसा काम नहीं कर सकते हैं ठीक है उसके बाद जो भी candidates से expect किया जाता है कि जब voting process चल रहा है तो जो polling station में जिन officials की duty लगी उनके साथ वो candidates cooperate करेंगे ठीक है किसी तरीके कोई जगडा नहीं होगा ठीक है फिर जो ruling party है वो अपनी power और position का गलत इस्तमाल करके votes को अपने favor में नहीं ले सकती ये भी model code of conduct में लिखा हुआ है ठीक है party in power किसी भी तरीके से अपनी पोजिशन गलत इस्तमाल नहीं करेगी फिर अगर किसी party को अपनी poll campaign के लिए speakers का इस्तमाल करना है तो उसको पहले local authorities की permission लेनी पड़ेगी और police को भी बताना पड़ेगा ताकि police पुकता इंतजाम कर चके कि कि किसी भी तरीकी की कोई disturbance ना हो ठीक है friends अब अब model code of conduct को हम जाने के थुला लंबा खिच गया पर थुला बताना ज़रूरी था कि इस समय पे बहुत सरा लोग की एक query आ रही थी कि model code of conduct है क्या और मैंने model code of conduct पे डेडिकेट वीडियो नहीं मनाई है चुकि इस समय पे इस चीज़ इंपॉर्टन्ट हो गई तो मैंने cover कि अब पहला article जो हम देखने जाएंगे friends वो है कि UN probing North Korea sanctions violation in 20 countries ठीके तो अभी देखा जाएगा friends की United Nations ने कुछ sanctions लगा रखे North Korea पे अब कहा जा रहा है कि इन sanctions को कुछ countries violate कर रही है For example North Korea और China के बीच में कुछ nuclear procurement चल रहा है यानि कि अगर North Korea nuclear weapons को develop कर रहा है तो उस nuclear weapons को develop करने का tool North Korea को कहां से मिल रहा है तो कहा जा रहा है कि clandestine तरीके से secret तरीके से China उसको material प्रोवाइड कर रहा है फिर ये कहा जा रहा है कि जो arms की brokering हो रही है सीरिया में जो civil war चल रहा है उसके चकर में arms की खरीद फरोग हो रही है तो उसमें भी हलका फुलका North Korea involved है जो कि allowed नहीं है उसको फिर हलका फुलका military cooperation भी सुनता हुआ आ रहा है कि Sudan, Iran और Libya के साथ North Korea को जो military cooperation है वो भी हलका फुलका बढ़ रहा है बट इन चीजों की permission नहीं है North Korea को अभी क्योंकि North Korea पर United Nations ने जबरदस्त sanction लगा रखे है और ये सब बाते कहां उठाई गई है एक expert panel है United Nations का जिसने अपनी 66 पन्नों की report को security council के सामने ठीक है एक तरीके से आप submit किया है उसके बाद ये भी बोला गया है कि नॉर्थ कोरिया में रोल्स रोइस फैंटम कार फिर Mercedes Benz लीमोजीन स्पाई गई है Lex LX 570 ये सब luxury वेकल्स हैं तो ये luxury वेकल्स नॉर्थ कोरिया में मिले है अब सवाल ये उठता है कि नॉर्थ कोरिया में ये luxury वेकल्स आए कहां से पहली बात नॉर्थ कोरिया के पास तो ये technology है नहीं कि वो इस तरीके के luxury वेकल्स को मना सकते है तो कहीं न कहीं से उन्होंने मंगवाया है उसको लगजरी गुड्स को North Korea में भेजना sanctions के खिलाफ है तो सवाल ये उड़ता है कि भाई इनके पास ये cars आई कहां से तो सीरी सीरी बात है कि United Nations की sanctions का violation हो रहा है कौन कर रहा है ये देखना बाकी है फिर cyber attacks में भी बहुत हद तक आपका North Korea involved है तो ये भी है फिर कहा जा रहा है कि North Korea का जो nuclear or missile program है वो intact है वो अभी कम नहीं हो रहा है और इसको और भी leaders आगे बढ़ाने के mood में है irrespective of the fact कि इस समय पे आपका जो North Korea के leader है और जो आपके Trump जी है जो US के leader है उनके बीच में अभी Singapore में और Hanoi Vietnam में already एक meeting हो चुकी है जिसके थूँ धीरे-धीरे nuclearization की बात चली है पर कोई time frame बन नहीं पाया है जो आपके North Korea के premier है Mr. Kim उन्होंने बोला कि the young beyond nuclear complex को हम बंद करतेंगे उसके बदले में आप हमारे उपर से sanctions हटाईए US का क्या stand आगा कि भाया आप पहले अपनी सारे nuclear facilities को बंद करने का promise करिए complete due nuclearization का commitment करिए फिर हम sanctions हटाएंगे North Korea क्या कहना है कि मैं young beyond nuclear complex को बंद कर रहा हूँ आप हमारे उपर से sanctions हटाईए तो बात इस पे एक तरीके से अड़ गई अब जो satellite reports है satellite reports यह कहती है कि young beyond nuclear complex पर काम लगातार चल रहा है water channels excavate के जा रहे है satellite imagery बता रही है कि वहाँ पे हलका फुलका काम चालू है काम चलना अभी बंद हुआ नहीं है फिर uranium concentration parts और mining sites आपकी North Korea में बहुत है फिर कहा जा रहा है कि North Korea के पास जो ballistic missiles है उनको dismantle करने की बात कही जा रही है तो इस तरीके का कुछ भी North Korea करने को तयार नहीं है फिर अपनी territory में अलग अलग जगा पे North Korea अपनी इन missiles को deploy कर रहा है और कहा जा रहा है कि frequently North Korea इन missiles को अपनी country के अंदर एक जगा से दूसरी जगा relocate करता रहता है और खास कर इन missiles को उन जगाओं से launch किया जाता है जो पहले military locations रहे चुकी है अभी आपका 4 जुलाई 2017 को Hwasong HWA SONG 14 Intercontinental Ballistic Missile का टेस्ट किया था आपका North Korea ने उसके बाद कुछ ऐसे और भी टेस्ट किये है North Korea ने फिर trade sanctions की जहां पर बात होती है friends तो United Nations ने दो companies को blacklist में दाना है यह दोनों company Chinese है एक है Nam Cho Gang Trading Corporation दूसरा है Nam Hung Trading Corporation कहा जाता है friends की यह दोनों companies आपकी North Korea के साथ trade में involved है irrespective of the fact कि North Korea पे sanctions लगे हुए हैं यह इस चीज़ का सीधा सीधा प्रूफ सामने निकल के आ रहा है कि China in one form or the other North Korea को support कर रहा है ठीक है इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें हो रही है friends अब एक चीज़ और भी बोली जा रही है कि North Korea के और जो Syria के आपके President बशर अल-साथ उनके बीच में भी कुछ negotiations हो रहे है और कहा जा रहा है कि North Korea के बहाफ पे कुछ Syria के लोग Middle Eastern और African States में कुछ arms dealing कर रहे है देखिए friends बात यह है कि North Korea ने पिछले कुछ decades में अपने आपको militarily develop किया है South Korea जो पूरा Korean Peninsula है South Korea एक बहुत potent threat समचता है North Korea से क्योंकि North Korea के पास कुछ ऐसे conventional arms है जो कि दुनिया की बहुत बड़ी बड़ी countries के पास नहीं है और कहा जा रहा है को Yemen और Libya में जो armed groups operate कर रहे हैं वो इस तरीके के conventional arms को, guns को, ballistic missiles को North Korea से खरीदना चाता है और North Korea के बहाफ पे इन armed groups जो कि Libya और Yemen में operate कर रहे हैं इन से negotiate कौन कर रहा है तो negotiate कर रहे हैं आपके कुछ Syria के nationals तो ये समझ में आ रहा है भाई कि North Korea, Syria और ये जो आपके African nations में और Libya में और यमेन में जो लोग active इनके बीच में कुछ triangle सा बनता नजर आ रहा है ये भी इस report में बोला गया है friends फिर ये भी कहा गया है कि Iran North Korea के weapons के लिए एक बहुत बड़ा market माना जाता है हाला कि जब इरान से ये बात पूछी गई कि क्या North Koreans आपके यहाँ पे हैं और क्या कुछ इस तरीके की military dealing चल रही है तो इरान ने साफसा बोल दिया कि भाई North Korea के केवल वही लोग हमारे यहाँ है जो कि North Korea के embassy में है जो diplomats है North Korea के और हमने किसी भी तरीके की किसी UN sanctions को violate नहीं किया गया है हाला कि यह बात सब जानते हैं कि इस बात को openly कोई agree नहीं कहेगा पर यह report बोलती है कि इरान और North Korea के बीच में भी एक arms agreement हो रहा है फिर इस तरीकी बहुत सरी चीज़ें आगे हो रही है और North Korea और सुधान के बीच में भी कुछ इस तरीके का चल रहा है तो North Korea अगर रहते हुए UN sanctions के बावजूद अगर इतना कुछ कर पा रहा है तो कहीं न कहीं से उसको जबरदस्त support मिल रहा है अब वो support कितना मिल रहा है कैसे मिल रहा है वो तो time ही बताएगा पर ये report बहुत potent है फिर आगे एक all or nothing US approach towards North Korea won't work Moon Jane advisor ये चीज क्या है इसके बारे में हम लोग देखते हैं जैसा कि आपको मैंने बताया प्रेजडेंट डॉनाल्ड टरंप और North Korean leader पहले सिंगापूर में मिले फिर फरवरी 27 को हनोई वियतनाम में मिले और हनोई भी इतनामें चीज़ा चल नहीं पाई एकदम से दोनों रीडर्स मिले एकदम से कुछ मीटिंग में ब्रेक हुआ और लंच होने वाला था और प्रॉपर लंच भी कैंसल हो गया और दोनों रीडर्स वहां से निकल गया अब ये बोला जा रहा है कि युनाइटेड स्टेट्स ये चाता है कि नॉर्थ कोरिया पूरी तरीके से डी नुकलराइज होने को तयार हो जाए अब नॉर्थ कोरिया क्या कह रहा है कि हम अपना में जो नुकलर रियक्टर है प्योंग यांग वाला वो बंद कर रहे हैं हमारे उपर से सैंक्शन्स हटाईए लेकिन एक ग्रैजूल प्रोसेस को अपनाने की जरूरत है ठीक है ग्रैजूल प्रोसेस कैसे कि युनाइटेड स्टेट्स ये बोले कि भाई नॉर्थ के लिया ग्रैजूल डिनुकलराइशन करेगा धीरे-धीरे दी-नुकलराइशन करेगा यहीं प्यौंग-यौंग nuclear power plant को बंद करने को तैयार हो गया है वो धीरे-धीरे वो बाकी power plants को भी बंद करेगा धीर-धीरे खो अपनी Hospitals के जो आर्सनिल इसको भी कम करेगा और उसके बदले में US भी अपने sanctions को धीरे धीर उठाना शुरू करे लेकिन दोनों लोगों के बीच में बहस तो हुई बट एक final outcome ने निकल पाया और यहाँ पे एक चीज आ गई all or nothing भले ही वियतनाम में दोनों leaders की बीच में कोई proper लड़ाई या कोई rift नसर नहीं आया लेकिन जो agreement चला सा जो talks चल रही थी वो successful नहीं हुई वो आपकी fail हो गई अब एक moon chungin करके एक person है ठीक है वो south korea की जो president है na moon jain moon jain president है आपके south korea के और इनके एक special national security advisor है जिनका नाम है moon chungin moon chungin का यह बोलना है कि यह जो stand है US के president का कि भाई या तो हम पूरा काम करेंगे या फिर हम कुछ भी नहीं करेंगे यह stand भाई देखे चल नहीं पाएगा US president का पहले और US का जो official stance था पहले उनका यह कहना थे कि हम gradual denuclearization की तरफ जाएंगे अब एकदम से जब talks में सामने में Mr. Kim है आपके north korea की premier जब वो तयार हो गये कि वो एक military nuclear power plant को बंद करेंगे तो कुछ करके बात आगे बढ़ानी चाहिए लेकिन वहाँ पर US किस बात पर टल गया कि complete denuclearization के लिए तयार हो जाए north korea north korea यह सोच रहा है कि हमने इतने decades में अपने military program को develop किया हम एकदम से denuclearize करने के लिए क्यों मान चाहें इस issue को मैंने पहले भी अपने current affairs में cover किया after 4-5 दिन पहले वाले आप चाहें तो महाँ पर जाके देख सकते हैं तो दोनों लोगों को blame किया गया है और United States को भी blame किया गया है क्योंकि कहा गया कि United States ने अपने stand को बहुत ज़ादा tough रखा है और complete denuclearization के लावा gradual denuclearization के लिए United States को मानना चाहिए था उसके साथ साथ इन्होंने ये भी बोलाए कि जो North Korea की जो लीडर है उन्होंने बोला कि वो यॉंग ब्यॉंग में nuclear complex को बंद कर देंगे उनको बाकी nuclear complex को बंद करने का भी commitment देना चाहिए था पर कुछ इस तरीके के commitment हो नी पाया और बात वहाँ पे बंद हो गए अब एक US का think tank है जिसका नाम बेदा Center for Strategic and International Studies इसने last week ये report किया कि भाई North Korea का एक सोहे rocket launch site है वहाँ पे ये satellite images ये बताती है कि हो सकता है जल्दी यहाँ से कोई launch होने वाला हो तो Mr. Moon का ये बोलना है कि अगर North Korea इस तरीके का कोई launch करता है तो ये एक गलती होगी और अभी तक कि जितने भी discussions हुए है सब खतम हो जाएंगे बेकार हो जाएंगे लेकिन बात ये हुई कि दोनों के बीच में एक ऐसा agreement नहीं आ पाए जिससे on ground कुछ हो सके है लेकिन इससे जो सबसे ज़ादा परेशान है वो है South Korea South Korea एक ऐसा player था जो चाह रहा था कि North Korea और USA की बीच में जो बेलठक होई है न ये successful हो पर unfortunately ये successful हो नहीं पाए ठीक है अगर US अपने इन sanctions को हटा देता तो South Korea की बीच में और North Korea की बीच में कुछ cooperation शुरू होता जैसे कि कुछ economic projects शुरू हो जाते एक factory park शुरू हो जाता टूरिजम जून शुरू हो जाता North Korea की लोग South Korea जा सकते South Korea की लोग North Korea जा सकते पर ऐसा हो नहीं पाया तो यहाँ पर अपनी disappointment को दिखाया है इन advisor तो ये एक और important article ता अब हम अगले article पर आते हैं वो है कि US अपने सारे diplomatic personals को वेनिजूला से निकाल लेगा ठीक है अब देखें वेनिजूला की situation बहुत दिनों से बहुत खराब है ठीक है पहले US diplomatic staff वेनिजूला में था धीरे धीरे करके US diplomatic staff को वेनिजूला अपने यहां से निकालता गया निकालता गया वेनिजूला से US अपने diplomatic staff को निकालता गया निकालता गया बहुत कम diplomatic staff US का वेनिजूला में बचा हुआ था इसका background में क्या हुआ इसको भी हम देखेंगे ठीक है अब एक decision लिया है Washington ने 24 जन्वरी को कि भाईया जितने भी dependents हैं और जितना भी embassy staff है उसको हम अपने यहां से निकाल लेंगे ठीक है दिन बद दिन बहुत ज़ादा खराब होती जा रही है ठीक है इनकी embassy कैराकेस नाम की एक जगा पर है कैराकेस आपकी वेनिजूला की राजदानी है जो की Mediterranean सी के सरी Mediterranean सी में गलत बोल रहा हूँ आप वेनिजूला का नक्षा देख लीजे ठीक है तो वेनिजूला का नक्षा में पढ़ रहा है आपका वेनिजूला साथ अमरीका में तो उपर की तरफ आप समझ सकते हैं कि इसकी East में उपर की तरफ आजाएगा आपका Atlantic Ocean ठीक है तो वेनिजूला की location आप मैप में एक बार देख लीजेगा उससे थोड़ा और clear हो जाएगा अब सवाल या आता है कि य महाँ पर बिजली नहीं आ रही वेनिजूला में अब आप सोचिए अगर एक हफ्ता बीच जाए दस दिन बीच जाए इंडिया में और आपको बिजली देखने को यह ना मिल तो आपके कितने काम रुख जाएंगे ठीक है आपने phones नहीं चार्ज कर पाओगे ठीक है पानी सम कुछ बंद हो गई है बिलकुल ही हालत खराब हो गई है एक तो वैसे ही वहाँ पे हाईपर इंफलेशन था पॉलिटिकल क्राइसिस थी वहाँ के जो अपोजिशन लीडर है जुवान गैडो उनको प्रेजिडेंट ट्रंप ने बोल दिया कि आप इंटरिम प्रेजिडेंट है यह जन्वरी की बात थी ठीक है तो अभी इसके बारे में हम वापस आ रहे हैं तो यह सब चीजें आपकी वेनेजुला में हो रही है अब वेनेजुला की क्राइसिस को भी हम लोग थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करते हैं फ्रेंट्स पावर ब्लैकाट हुआ और यू माधरो जो की प्रेजिडंट है आपके वेनेजुला के उनके अगेंस्ट में जो अपोजिशन लीडर है जुआन गाइडो तो ट्रम्प ने बोला कि इन्टरिम प्रेजिडंट अब बात यहां पर बवाल मज किया कि बाया इन्टरिम प्रे idiot कोई और हो गया जबकि पार्टी मिस्टर गाडो यानि जो अपोजिशन के लीडर है वही आपके लेजिटिमेट प्रेजिडेंट है अब जो निकोलस मादुरो है उनको तो गुस्टा आ गई अब निकोलस मादुरो में भी एक प्रॉब्लम है जब आपकी economy में जब stability होती है तो सब कुछ ठीक चलता अगर आप इंडिया में इस चीज़ को assume करो कि माल लीजे इंडिया की production capacity गदम बेकार हो जाए private है नहीं लोगों को employment मिलना बंद हो जाए ठीक है और आपके पास खाने के भी पैसे नहीं बचे तो obviously बात है अफरा तफरी मत जाएगी कुछ ऐसा ही इस समय वेनेजूला में हो गया है बिलकुल जबरदस hyper inflation है unemployment है वहाँ पे लोगों के पास खाने के पैसे नहीं बचे है private ownership वहाँ पे है नहीं companies वहाँ पे है नहीं वहाँ पी एक बड़ी company है state owned company है वह वही सारे काम करती है और खास बात यह है कि जो business opportunities है वेनेजूला में वह बिलकुल नहीं है वहाँ का जो सबसे बड़ी business opportunity वेनेजूला की वह कौन सी है कि भाई वहाँ पे तेल बहुत पैदा होता है ठीक है ना तो फिर जैसे ही ट्रम्प ने ये announce कि भाई इंटरिम प्रेजडेंट अपोजिशन की लीडर है वैसे ही निकोलस मादूलो को गुस्सा आया और निकोलस मादूलो ने बोला कि जितना भी आपका diplomatic staff है यूएस का वो 72 घंटें के अंदर वैनुजूला छोड़ दे तो एक तरीके से आप समझ सकते हैं एक टसल की स्थिती आ गई अब जब इस टसल की स्थिती आ गई और आप देख रहे हो कि वैनुजूला यूएस के इतना पास है साउथ अमेरिकन कॉंटेंट में आ रहा है और वैनुजूला यूएस के बीच में चीज़ें बिगड रही है तो सबसे पहले इस चीज़ का फाइदा उठाने कौन आएगा जो यूएस का competitor है वो कौन है रशिया रशिया ने 6 बिलियन डॉलर की investment की है और चाइना भी धीरी धीरे अपनी investment को वैनुजूला में बढ़ा रहा है ठीक है तो इस चक्कर में यूएस और जो वैनुजूला के रिष्टे है वो हद से ज़दे बिगड चुके है अब पहले क्या होता था कि यूएस एक बहुत बड़ी वातरा में वैनुजूला के oil को import करता था फिर यूएस ने उस oil को करना बंद कर दिया इंपोर्ट तो चब इंपोर्ट होना बंद हो गया है वैनुजूला से oil यूएस तो अब वैनुजूला का जो oil है वो बाकी countries को available हो जाएगा और उसमें इंडिया एक major country हो सकती है तो एक तरीके से कह रहे है फ्रेंट्स की आपका वैनुजूला है वहाँ पे एक power game चल रहा है और वो power game किसका किसके बीच में आ गया है यूएस के बीच में आ गया है और रश्या के बीच में आ गया है और इसका फाइदा चाइना सीधे सीधे उठाने की mood में है और काफी हद तक इंडिया भी इसका फाइदा उठा सकता है तो ये एक crisis है जो पूरे साल से आपकी वेनेजूला में चल रही है और फाइनली अब US और वेनेजूला में जो बच्चे कुछे US के diplomatic personals हैं उनको भी US निकाल रहा है ठीक है ओल्मॉस्स सारे diplomatic ties US और वेनेजूला के बीच में तूट चुके हैं US जो उनके opposition guarde president है उनको decognize करता है वेनेजूला के आसपास की जो countries है आपकी जैसे कि आपका ये कोलंबिया हो गया ब्राजील हो गया ये भी किसको support करते हैं ये भी आपकी जो opposition की leader है गवार्डो उसको support करते हैं लेकिन obviously वात है रशिया और चाइना किसके support में वेनेजूला क support में चुकि Russia obviously यहाँ पे US के influence को counter कर रहा है ठीक है तो धीरी धीर चीज़ें कैसे आगे unfold होगी ये हमको धीरी धीर पता चलेगा अब एक और news निकल के आरी फ्रेंट्स जो की आपका organization for Islamic cooperation से related है अभी आपको पता गया था फ्रेंट्स कि सुश्मा सुराज जी को organization for Islamic cooperation में ठीक है अब जब सुश्मा सुराज जी को organization for Islamic cooperation की meeting में बुलाया गया और उनको वहाँ पे god of honor मिला जो की बहुत बड़ा honor था उस समय पे तो ये meeting हुई कहा थे अबुडाभी में हुई थी United Arab Emirates में ठीक है तो पाकिस्तान ने एक बहुत जबरदस्त प्रोटेस्ट रखा था क कि ये जो आप foreign minister बुला रहे हैं ना सुश्मा सुराज जी ये गलत है तो उस प्रोटेस्ट को turn down कर दिया था आपका UAE ने UAE नहीं इस बात को माना नहीं और जब UAE ने पाकिस्तान की इस बात को नहीं माना और सुश्मा सुराज जी को वहाँ पे बुलाया गया और guard of honor गया Organization of Islamic Corporation में तो फिर पाकिस्तान के जो foreign minister है शाह महमूद कुरेशी जो की जाके Organization of Islamic Corporation की meeting को attend करने वाले थे उन्होंने अपनी meeting को रद कर दिया था तो ये एक बहुत moral victory मानी गई थी इंडिया के लिए लेकिन अब पाकिस्तान भी एक important element है Organization for Islamic Corporation का तो इसलिए Organization for Islamic Corporation में पाकिस्तान को कुछ value तो दे नहीं है तो इस बार जो जनरल body है न आपकी parliamentary union of organization of Islamic Corporation इसको P.U.I.C. भी बोलते हैं उसने इस बार पाकिस्तान को deputy chairman चुना है Organization of Islamic Corporation का Organization of Islamic Corporation में 57 countries है और इसमें जदातर Muslim majority countries है और जहां पे Muslim dominated countries है और इसमें पाकिस्तान एक बहुत बला मेंबर है और पाकिस्तान को deputy chairman बनाया गया है अब इसी बार तो पाकिस्तान को बनाई जाएगा थोड़ा बहुत तो पाकिस्तान को pacify करना ही है न चुकि पाकिस्तान को गुस्ता करके एक बार तो शुष्मा शुलाज जी को guard of honor दिया गया है तो खुष्मा चाहाब जी ने 46th session of the council of foreign ministers को attend किया था Organization of Islamic Corporation Abu Dhabi में इसको मैंने cover किया है उसके against me pacify को पाकिस्तान को pacify करने के लिए ये step लिया है आपका OIC ने यानि Organization of Islamic Corporation ने ये deputy chairman चुन लिया गया है पाकिस्तान अब अगली जो news है जो कि आज की आखरी news है friends जो important important news है जो कि एक तरीके से interesting subjects भी exam के perspective से important भी है और आपकी general understanding के लिए भी जरुवत है वो ये है friends की amazing domain battle rages on as internet overseer postponed decisions यहाँ पे internet overseer कौन है तो वो है ICAN ICAN मतलब International Council for Assigned Name and Numbers ICAN करता क्या है भाई ICAN CDC नी बात है जितने भी domain names issue हो रहे है वो ICAN के permission से ही होते है जैसे for example friends कभी-कभी आप godaddy.com पे जाओ और godaddy.com पे आप जाके आपना domain name खरीदो जैसे मेरा domain name है padmat.org तो जब मैं padmat.org खरीदूंगा ना तो godaddy अपनी hosting seats तो ले गई नहीं domain name की साथ-साथ उसमें ICAN fees associated होती है ठीक है इंटरनेशन काउंसल फॉर aside name and numbers के पास भी कुछ पैसे जाते हैं वो पैसे आपके उसी पैसे में included होते हैं जो godaddy आप से अगर आप कभी इसकी billing receipt को देखोगे तो उसमें ICAN amount भी नज़र आएगा ICAN payment भी नज़र आएगी तो ICAN के पास ही पैसा आता है क्योंकि domain names को maintain करने का काम आपका ICAN का ही है अब देखें यहाँ पर बात आ रही है Amazon domain name की Amazon basin की बात को लोगे फ्रेंट्स जो कि आपका कहां पड़ता है नौर्थ अमेरिका की स्थ में आप आ जाए तो पैनमा का वाल क्रास करते ही आपको स्थ अमेरिका कॉंटिनेंट शूरू हो जाता है अब स्थ अमेरिका क पेरू, इकवाडर, कोलंबिया, वेनिजुरा, गोयाना, सूरी नाम यह सब आपका यह Amazon वाले एरिया में आते हैं जिसको Amazon basin बोलते हैं क्यों क्योंकि Amazon नाम की बहुत ही विशाल का है और बहुत जबरदस नदी उस इलाके से बहती है जहाँ पे Amazon Rainforest भी बन गए आज की डेट अब आपको पता है Amazon.com एक बहुत बड़ी कंपनी है तो यह सारा पचला चल रहा है वो यह चल रहा है friends कि 7 साल लगभग यह लड़ाई चल चुकी है कि जो .amazon domain name है जैसे for example ठीके हर्शित दिवेदी .com तो हर्शित दिवेदी .amazon तो यह जो .amazon .com की जगा .in की जगा .amazon कर दीजे तो यह .amazon domain name है Amazon.com लेना चाह रहा है और इस बात से जो Amazon Basin की countries है इनको problem है Amazon Basin की countries का क्या बोलना है भाई कि यह नाम exclusively एक company के पास नहीं जा सकता क्योंकि यह नाम हमारी culture को denote करता है और इस domain name की पीव पर किसी एक company का control हो जाए यह होना बिलकुल भी गलत है ठीक है अब हुआ क्या है साथ साल से यह बावाल चल रहा है ठीक है और कोई भी इसमें proper एक outcome निकल के नहीं आ रहा है फिलाल यह कहा गया था कि अभी जो meeting हुई थी उसमें यह outcome निकल की आएगा लेकिन इस चीज़ को फिर से extend कर दिया गया है यानि I can ने इसको अपरैल तक extend कर दिया गया है हो क्या रहा है कि Amazon.com के बीच में और यह जो Amazon Basin की countries है इनके बीच में एक बहुत जबरदस negotiation चल रहा है कि इस.amazon को domain को किस तरीके से use करना है तो इसमें Amazon.com ने बहुत बड़े-बड़े offers दिये हैं कहा गया है कि भाई हम millions of dollars के free kindle बागतेंगे Amazon Web Services आपको free में provide करेंगे आप हमको .amazon का domain name दे दीजे ये country मानने को तयार नहीं हुए कि हम नहीं देंगे ठीक है इस तरीके चीजें हो रही है तो इन दोनों की बीच में जो deadlock बना हुआ है इस company की बीच में और इन countries की बीच में वो अब सक resolve नहीं हो पाया तो Ican ने क्या किया कि इस deadlock आपको resolve करने के लिए जो deadline थी ना उसको अपरेल तक बढ़ा दिया गया है यानि अभी अपरेल तक time है Amazon.com company के पास और इन Amazon countries के पास कि वो आपस में discuss करके proper solution निकाल सकते हैं और यह decide कहा हुआ है यह decide हुआ है कि अभी इस week Japan में कोब नाम की जगह है के यो के ओ बीई के ओ ब that तो ICANN का full form में internet corporation for assigned name and numbers तो इसकी meeting हुई थी Kobe Japan में तो इस meeting में बोला गया है कि अपरेल तक हम इस negotiations को चलने देंगे ठीक है दो हजार बारा में यह बात कही जारी थी कि .amazon.com को दिया जाएगा तो उस समय पे Amazon Basin जो countries थी आपकी बोलेविया बाजीर वगरा इन्होंने यह error उठाया था और अब 21 अपरेल 2019 तक इनको यह मौका दिया जाएगा कि आप अपने बीच में negotiation करके किसी एक proper point तक पहुँचिये इस बार की जो meeting हुई है को जापान में इस समय पे काफी हद तक यह बात कही जा रही थी कि यह जो decision होगा वो Amazon.com के favor में होगा अब यह जो Amazon.com की countries को और मौका दिया है गया है negotiation के लिए तो इसलिए अभी Amazon.com की countries ने ICAN की शुक्रिया आदा किया है आगे कितना इसमें क्या फर्क होने वाला कितना नहीं होने वाला है यह देख रहे अभी बाकी है यह जो Amazon.com की countries है इनका क्या बोलना है भाई कि यह जो Amazon नाम है यह आप monopoly की तरह इस्तमाल नहीं कर सकते क्योंकि यह obviously हमारे culture से जुड़ा हुआ है ठीक है अब हमें अपनी cultural heritage को बढ़ाना है अपनी एकनामी growth को पूरा करना है हमें digital inclusion करना है अपने paper का तो अगर आप .omaison करके हमको domain name दे रहे हैं तो वह आप हमको दीजिए पूरी तरीके से company को क्यों दे रहे है Amazon.com अपना मांग रही है ठीक है तो क्या होगा क्या नहीं होगा यह 21 अप्रेल को पता चलेगा वैसे तो Amazon company ने बोला है कि हम millions of dollars के free candle को बाटेंगे आपकी country में हम आपको free Amazon web services available कराएंगे लेकिन इस चीज़ से country उतनी तरीके से जो कित चीज थी news में तो जिसको Amazon domain battle बोलते हैं यह आज की news नहीं है 2012 से यह बवाल चल रहा है फाइनली 21 अपरेल को पता चल जाएगा कि यह ruling किसके favor में आने वाली है तो यह दिफ्रेंट साथ की current affairs I hope यह आपको पसंद आई हो पसंद आई हो तो friends वीडियो को ज़रूर लाइक कर लीजेगा चैनल को subscribe कर लीजेगा और मैं आपसे request करूँगा कि जितना हो सके friends आप इन वीडियो को अपने दोस्तों को साथ share करें चुकि जब आप share करेंगे इससे मुझे काफी मदद मिलने वाली है काफी support मिलने वाला है उसके साथ सब अगर आपको इन चीजों में कोई doubt ह होता है तो नीचे comment box के थ्रूँ आप मुझे यह doubt पूछ भी सकते हैं मेरे email ID के थ्रूँ आप मुझे contact भी कर सकते हैं और साथ-साथ मेरी Instagram profile पर आप मुझे follow करेंगे वहाँ message भेज के भी आप मुझे से बात कर सकते हैं तो thank you friends have a great day goodbye